कि आज हम पढ़ेंगे एलेक्ट्रोनिक्स में दो हमारी दूसरी यूनिट है बीजेटी एफीटी और मॉस्फेट का पहला पार्ट बीजेटी का फुल फॉर्म है बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर अब बीजेटी को आपने अगर 12 में पढ़ा हो तो बीजेटी को ही ट्र ही एन पी यही ट्रांजिस्टर को ही हम आप बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर या बीजेटी आप बीजेटी को इसलिए बीजेटी यानि बाइपोलर sign इसको क्या बोलते हैं बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर अब जंक्शन ट्रांजिस्टर क्यों बोलते हैं यह देखें यहां पर दो जंक्शन होते हैं अभी इसमें आगे तीन पार्ट होते हैं स और उनके caveat बनके तरांजिस्टर फटे act और इन Rings और यह कलेक्टर जिसको आगे देखेंगे लिए जो होता है थोड़ा सा पहले जानते हैं कि बिजटी बनता कैसे बिजटी इस वांड विद एनी थ्री लेयर ऑफ एन पी एन पी की हम किसी भी लेयर को अरेंज करते हैं एक सर्टेन और में जैसे माना हमने टाइप सब्सक्राइ तो इस हमारा क्या बनता तो इसकी घाल होती है और एक समेंद आती है और वह साउंड के साथ थोड़ी सी हीट भी निकलती है तो हमारा डिवाइस गरम भी होता है जब हम रिवर्स बाइस में करेंट फ्लो कर आते हैं आपको पता है इसी को हम बोदाएंगे कि जो हमारा डिवाइस होता है वो फिलो बहुत है और यह अब दो आपको पता है एक और एक पी अब अन पी अब अब देखिए इसमें दो एंड़ेर और पी डाइप के लियर है तो इन प्यूलियर वी और वी प्रिजेट तो हैं एन टाइप का पता है कि मजली में क्या होता हैume में ट्रॉन की में ओते तो होंगे हमारे होल होंगे तो यह जो इसमें करेंश करफ से होता हैं कि कि स्ट्व लंप मैंब कि किया हो जाएगा सफिक चार्ज करिए हो यह कर्या करेंगे होंगे करेंगे और जब तोमक्नले कैके शाल। किया हो जाएंगे स्ब्सक्राइब हो गए लेक्ट्राइए ओल्सक्राइब सब्सक्राइब जो करन्ट होगा वह किसकी होगा एलेक्ट्राइब होगा वैसे ही pnp में देखा एक लेन की है तो हमारा जो जो जेकर एकर महada must हरु अब प्लस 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 केश्डाउं की चालर की हरुए से फ्लो करता तो देखने यह ऑगर मीज़ोरकीR हो जाएंगे अब राइव करेंगे कि अजिए से होगा मैं समय थर्णिब यह कि अब देखेंगे पार्ट गृता है टांजिस्टर के दिन पार्ट होते हैं पहला पार्ट होता है हमारा तो कि एमीटर दूसरा टो honey है वेस और तीसरा पार्ट होता है क्या पार्ट आप पहला पार्ट देखते हैं अमिटर क्या होता है हमेटर हाइली डूब्ट होता है इसका एमिटर जो देखिए एक moderate size का है ठीक है और कहते हैं कि emitter highly duped क्यों होना चाहिए अगर highly duped होगा highly duped होगा तब ही तो उसके पास ज्यादा electron charge carriers हो ज्यादा charge carriers होंगे अगर ज्यादा duping होगी अपने पड़ा होगा पहले unit में कि duping क्यों करिया दी duping इसले करिया दी conductivity increase करा दें हम हमारे device की अब duping ज्यादा होगी तो conductivity बढ़ेगी और conductivity बढ़ेगी तो charge carriers बढ़ेंगे और जब charge carriers बढ़ेंगे और हमारे लिए यही तो है ना कि हमारा device ज्यादा से ज्यादा अच्छा अगर और होगा तो ज्यादा ज्यादा से ज्यादा मादर होता है कई बहरा होता है समझने वाली बात यहीं हमारे तो मैक्सिमम् चार्ज केरियर पहुंचें तेसे जरी बड़ती जाएगी वैसे बैते चार्ज करी का मौंट जो है वर्ता जाएगा इसलिए हाइव चांप प्रॉप्ट होता है दूसरा पार्ट क्या आता है बेस क्या होता है बेस इस आपने पड़ा होगा कि अगर आप देखे ढाते हैं एक्साय प्लसका सकता माईनअ होता है यह यह हता है यह होता होता है उसमें होते हैं जो चर्णिस मतलब होती है hem कि हमारे किसी काम के नहीं होते हैं लिखिन अगर अगर पर जो डूपिंग को बढ़ा देंगे तो चार्ज के यहां से भी आएंगे और चार्ज के यहां से तो आई रहें तो रीकमबाइन होके हमारा करेंट का लवल हो कम हो जाएगा इसलिए हम इसको बहुत लाइटली करते बहुत छोटा रखते हैं यहां की जो डूपिंग की फुर्ट से उसने इस से अराम से पास हो जा अगर इसका टूपिंग Walter निकल लेगे और यहां से भी चार्स कोनेरों भी processes से बन्देने कैम जैसे मानेदे चार्ज होता है इनमें positive चार्ज होता है यो कि यह क्या होते है एक्सटा अगर इधर से positive आ रहा है यो कि हमने यहां से भी है डूपिंग कर राक्टी तो पॉल्सित वह इस तरह आगए बढ़ा जाने का समय time एक चार्ज कर्यार को जितना टाइम लगता है मीटर से क्लैक्टर जाने में उस टाइम को क्या बोलते हैं transit time जा बोलते हैं transit जाम बोलते हैं अब आता है collector कि एपटर ज्यांत बाड़ा कर रहा होगा तो अगर जैसे मानी हम कोई चीज जब देते हैं बहुत जाधार चीज देते हैं जी मानो नहीं वह आंत में चोटे से वरतन में आपने बनाया मतलब आपने चलिए कस्ट राया वना रहे आ आप नहीं क्या करा एक लीटर का दूद के भगाने में उसको बनाया यह उसमें बाद में आपने फ्रूट जाले और बाकिस चीज़े डाली तो उसका वाल्ієम और उसकी ज़ो बढ़ जाती उसलिए हमें कोलेकर करने के जाँएट ज़ादा बड़ी चीज़ चाही चाहीए एक लीटर से जदा बड़ी चीज़री होती इसलिए होना चाहिए कि हमने बोला था हेले रूख और यह यह लाट्ली डूप पर ताकि का लॉस ना और इसको इसलिए करते हैं तो करेंगे तो करेंट इतना ज्यादा हो जाएगा कि हमारी डिवाइस टूट जाएगी और इतना ज्यादा डूप भी नहीं करते हैं कि सारा current यहीं पे drop हो जाए है, zero हो जाए, मνοadel at sara current वो oppose आपोस करते, इसलिए इसको हम moderateいい करते हैं, अगर इसके base के बराबा डूप करते हैं तो current इतना ज्यादा flow करेगा कि हमारा device खराब हो जाएगा और इतना जादा डूप भी नहीं करते हैं ताकि अगर इसकी डूपिंग इससे जादा हो गया आप देखने साइज बड़ा है तो ऐसा हो सकता है इसकी डूपिंग जो होती हो हमेशा मॉडरेट रहती सबसे डूपिंग एमिटर की रहती है अगर कलेक्टर क लेयर हमारी बढ़ जाएगे और यहां पे भी हमारा डिवाइस खराब हो जाएगा इसी लिए इसको हम क्या करता है मॉडरी डूप करते हैं फटाक से चार्ट से देख लेते हैं इमिटर क्या था हमने बोला था हाइली डूप था यह मैक्सिम नंबर अफ चार्ज के इसको ज सब्सक्राइब करते है् ग् hatır माइस घ्मचेफ्य रख और सब्सक्राइब ज़्यादा जगे बुना गेर बस तुरंद एमिटर से बेस में अगर यह इसका साइज तो यहां से कलेक्टर से बेसे कलेक्टर तक चला जाए अब कलेक्टर अमने बुला था कि कैसा था हम दोड़ाइस हिसलिए रखा था बहुत जादा कम दूपने तो हमारी डिवाइस खराब हो जाएगी एक कम रखें गया तो हमारे यहां से ब्रेक हो जाएगा मतलब इसने इतनी तैजी प्रहुत हो झागी सारा जाएग और यहां पर हीटिंग की वज़े से हमारा छिए बाइस क्या ओनाची जिए